पता कैसे लगता है कि प्यार हो गया पहले तो ये बताओ प्यार क्या है इसके साथ में बहुत टाइम कर सकते हैं और बोर ना हो अरे भाइया आपका फेवरेट खाना क्या है मतर पनीर के साथ कितना टाइम स्पेंड कर सकते हैं सुबह मतर पनीर दुपैर को मतर पनीर रात को मतर पनीर अगले एक साल तक प्यार है आपको मतर पनीर से नहीं है चेंज चाहिए ना वहाँ पर भी प्यार है बताओ प्यार ही ऐसा कूछ है जहाँ पर आप बतलतते हो जो भी आप अपने अंदर ही अंदर बोलते हो जब बोलती बंद हो جती है अब ऐसा दो वज़े से होता है एक है बाहर आपने कुछ ऐसा देखा जिससे रिलेटिट आपके अंदर कोई बहुत स्ट्रॉंग डिजायर है तो जैसे ही वो हमारे सामने आता है तो हमारी बोलती बंद हो जाती है कुछ देर केले पिर जैसे उसकी असलियत सामने आती है तो बोलती बापे से चुरूआ है जैसे आपने किसी को देखा और मतलब देखते ही अंदर घंटी बहिए शुरूँ हो गया फिर अगले दिन उसको बिना मेक अप के देख लिया फिर तुपारा घंटी बहिए यह कहने वो एक से इंट में बड़ल जाता है जिसको आप प्यार कह रहे हो उसे के तो प्यार कहते हो और किसे कहते हो यहने आपके अंदर जो इमैजिनेशन पढ़ी हुई थी उस пошब इमैजिनेशन से मिलता जुलता कोई लड़का या लड्की आपके सामने आया और उस imagination से आप थुड़ी देर के लिए जुड़ गए लेकिन वो imagination बदलती रहती है same नहीं रहती है फिर उस बंदे की अपने reality देखी जो imagination से match नहीं हो रही वहाँ पर लड़ाई जगड़े शुरू हो गए अब हम अलग हो गए इसको प्यार मोबद समझते हैं या फिर उसी imagination को रिपीट करने की कोशिश कर रहे है that repetition is boredom बोर हो जाते हैं इसे मैंने खाने के example दिया था तो प्यार क्या है? इसकी शुरुवात होती है खुद से इसकी लिखा हुआ है इसको बहुत से मतलब क्या? आपने खुद के सच को देख लिया है इसके बिना प्यार नहीं हो सकता तो सोलमेट वोलमेट कुछ नहीं होता? सोलमेट वोलमेट की बाते होती है होता होता कुछ नहीं है सोलमेट का मतलब क्या हुआ? ये मेरा सोल वो तेरा सोल जैसे दो अलग-अलग जूते होते हैं, दोनों के अलग-अलग सोल्स होते हैं, तो दोनों जूते मिल गए, अब इनको आपस में प्यार होते हैं, तो सोल में इत मतलब क्या, यह तेरा सोल, यह मेरा सोल, जब इस सच को आप देख लेते हो, ना, कि जो मेरा सोल है, वो ही तेरा स सोल में मेरा तेरा नहीं है जैसे कुछ जुड गया है इस तरीके जुड गया जहा पे अलग उने की गुंजाईस ही नहीं है पॉसिबिलिटी ही नहीं है अलग हो लेहर पानी से कै samband istal नहीं ङाप कई सोल होगी है कोि तरीक अलग करने काई इसके अंदर कुछ information पढ़ी हुई है, इसके अंदर कुछ information पढ़ी हुई है, जब तक वो information आपस में मिल रही है, तब तक तो प्यार है जैसे ही वो अलग-अलग हो गई, तो आपे लडाई जगड़े हैं, ये कुछ और चाहता है, ये कुछ और चाहती है इसके अंदर जो सही पड़ा हुआ है वो यहाँ पर गलत पड़ा हुआ है तो लड़ाई जगड़े है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वहाँ पर पता है क्या होता है exactly क्या होता है when you look at your soul what is soul? yourself जब खुद की सारी layers को हटा लेते हो एक एक करके और actual में देख लेते हो आप क्या हो तो आपको कहीं पर भी कोई division नजर नहीं आता है तो अब आप प्यार ही हो गए तो मैं सिर्फ यहाँ पर नहीं हूँ मैं वहाँ पर हो मैं सिर्फ इसमें नहीं हूँ उसमें भी हूँ जब इस तरह से आप जीते हो तो आपको हर तरफ अपनी ही अलग-अलग forms नजर आती है Now, if you are looking at your wife, you are not looking at her as a soulmate You are looking at her as, as myself तूनों पड़ा अपको खुद से प्यार है और नहीं है? तो आप जब उसको देख रहे हो, तो आप उसको नहीं देख रहे हो, आप खुद ही को देख रहे हो So, you are always in a state of love Soul, अलग-अलग नहीं है, जिस जूतों में अलग-अलग soul होते हैं सिरफ एक ही soul है, और वो soul मैं हूँ तो अगर मैं हर जगे हूँ तो, अब मुझे किसे प्यार करना बढ़ेगा? क्या मैं partiality कर सकता हूँ? मेरे ये हाथ, ये हाथ अगर आपको मैं choice दूँ, कि हाँ ठीक है, दोनों में से बताओ कौन सा कान आपको जादा अच्छा लगता है जो कम लगता उसको काट देंगे बताओ, जवाब दो नहीं मुझे तो दोनों अच्छे लगते, दोनों आखे अच्छी लगते अब ये कोई स्टेट थोड़ी है बिल्कुल ऐसा जैसे शीशे में खुद को देखना मा के केस में यही होता है effortlessly हो जाता है तो कि मा के अंदर से ही वो बच्चा निकला है ना मा बोलती तो है नाम के ले कि ये मेरा बच्चा है बट एक्च्छ में मा के लिए वो मैं ही हूँ बलकि मेरे से भी जादा वो मेरा है कि मुझे एक बार को कुछ भी हो जाए लेकि मेरे बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए इससे क्या समझा रहा है कि उसको बच्चे से प्यार नहीं करना पड़ रहा है उसको बच्चे से प्यार है जब आप प्यार करते हो तो गिरते हो जब भी कुछ करते हो तो गिरते हो ना तभी कहते हैं, you fall in love गिर जाते हो और जब गिरते हो तो बड़ी चोट लगती है इसलिए लोगों को चोटे लगती है क्यों कि कभी deeply समझा ही नहीं होता कि है हम सामने वाले पर depend हो जाते हैं dependency को आप प्यार बोल देते हैं मुझे तु बड़ अच्छी लगती है इसका मतलब क्या तु मुझे छोड़ कर नहीं जा सकती कि प्यार आई है इस selfishness है अब प्यार होगा तो आप क्या कोगे जो तेरी मर्जिया हो कर छोड़ना है छोड़ना है साथ रहना है रहने अपने ही अलग अलग चेहरे नजर आ रहे होते है सोचो कितना interesting है जैसे बिलकुल अपने ही दो हातों को देखना ऐसे ही एक आप हो now every single moment of your life is full of fascination अब बोर नहीं हो सकते आप 20 साल बाद भी अपकर अपनी वाइफ को देख रहे होगे तो आप ऐसे देख रहे हो जैसे पहली बार उसको देख रहे हो आप कि अपनी वाइफ को नहीं देख रहे हो आप खुद को देथ रहे हो खुद की ही एक ऐसी form को देख रहे हो जो इस form से बिलकुल अलग है तो you are always in fascination किसी बच्चे को देख रहे हो तो बस देखते ही चले जा रहे हो कुछ सोच नहीं रहे हो आपे आपे कोई past नहीं है, कोई future नहीं है बस देखे चले जा रहे हो अब सामने अले को समय नहीं आएगा कि यह क्या हो रहा है उसको थोड़ी पता है अपके अंदर क्या चल रहा है बस उसको अच्छा लगेगा यही तो चाहिए सबको और क्या चाहिए एक बच्चे को क्या चाहिए किसी भी बड़े को क्या चाहिए अटेंशन ही तो चाहिए, नो यह अटेंशन इस अन्प्रोकन, इस कम्प्लीट अटेंशन, तो आप किसी से भी मिलोगे, यू विल आल्वेज बीन असेट अटेट अफ लाव कर भ informed me, यू मू झाली हो, यू बीन अन्मीशन ही तो वो आप किसी से भी मिलोगे तो यू विल्वेजर वेल शौ और दो विला, यू, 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 यू,िस यू. झाल झाल